दोस्तों, बहुत से लोगों के स्मार्टफोन से फोटोज़ डिलीट हो जाते हैं और बाद में उन्हें पता चलता है कि वो फोटोज़ उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन गाइस, उनको पता चलने के बाद भी वो उन फोटोज़ को वापस से रिकवर नहीं कर पाते हैं अपने स्मार्टफोन्स में। सो आज हम इस video में इसी टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं कि वो लोग किस तरह से अपने उन सारे फोटोज़ को रिकवर करेंगे। सो गाइस, आज हम इस video में आप लोगों को दो तरीके बताने वाले हैं। पहला, जिसमें कि आप लोगों ने उन सारे फोटोज़ को बैकअप लेके रख रखा हो। दूसरा, आप लोगों ने जिसमें उन सारे फोटोज़ का बैकअप नहीं लिया हो और फिर भी आप लोग उन सारे फोटोज़ को किस तरह से रिकवर करोगे। सो इसके लिए आप लोगों को इस video को पूरा एंड तक देखना होगा। लेकिन उससे पहले गाइस, भाई का नाम जान लीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं SL PradeepPrajapat, welcome to our channel. दोस्तों, सबसे पहली बात कि आप लोग इस video को स्किप मत कीजिएगा, अदरवाइज आप लोग कुछ स्टेप्स मिस करने के कारण अपने उन फोटोज को रिकवर नहीं कर पाओगे जिन्हें आप लोगों ने बैकअप नहीं लिया है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि उन फोटोज़ को आप लोग किस तरह से रिकवर करोगे जिन फोटोज़ को आप लोगों ने बैकअप नहीं लिया है। तो गाइस, इसके लिए आप लोगों को आपके स्मार्टफोन्स में एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगी जिसका नाम है डिस्क डिगर, जिसकी लिंक आप लोगों को इस video को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर भी रजिस्टर्ड है। बात कर लेते हैं कि आप लोग इस एप्लीकेशन का यूज़ कैसे करोगे। दोस्तों, आप लोगों को यहाँ पर हमारे स्मार्टफोन्स पर डिस्क डिगर एप्लीकेशन दिख रही होगी। हम आप लोगों को अपने ही ओल्ड फोटोज़ जो कि हमने डिलीट कर दिए हैं अपने स्मार्टफोन से गैलरी से, उन्हें हम आप लोगों को रिकवर करके बताएंगे। ओके, तो आप लोगों को यहाँ पर डिस्क डिगर एप्लीकेशन को ओपन करना है गाइस। ओपन करने के बाद जस्ट आप लोगों को यहाँ पर स्टार्ट बेसिक फोटो स्कैन पर क्लिक करना होगा। लेकिन इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा आप लोग कि आपके स्मार्टफोन्स में इंटरनेट डेटा कनेक्टेड होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अलाउ का ऑप्शन आएगा, आप लोग अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद गाइस यहाँ पर आप लोगों को बहुत से आपके ऐसे फोटोज़ और वीडियोस देखने को मिल जाएंगे। अगर वीडियोस वाला ऑप्शन इनेबल करके रखा होगा तो मिलेंगे, अदरवाइज आप लोगों को फोटोज़ ही मिलेंगे। आप लोगों को इस टाइप की सेटिंग्स मिलेगी, तो आप लोगों को इन सारी सेटिंग्स को स्किप कर देना है। Then guys आप लोगों को यहाँ पर वेट करना होगा कुछ टाइम तक। यहाँ पे देखिए क्या कौन कौन से फोटोज़ गाइस कौन कौन सी डेट के यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे, जो कि शायद ही हमने यहाँ पर कभी यूज़ किए होंगे या फिर हमने स्टेटस वगैरह में सेव करे होंगे, इसलिए वो सारे के सारे फोटोज़ हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और गाइस यहाँ पर आप लोगों को इतने सारे फोटोज़ देखने को मिल जाएंगे कि आपके स्मार्टफोन में उतनी स्टोरेज भी नहीं होगी जितने यहाँ पर आप लोगों को फोटोज़ देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोगों को उन जस्ट फोटोज़ पर क्या करना है, क्लिक करना है। उस फोटोज़ पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर रिकवर वाला ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आप लोगों को एड्स दिखेंगे गाइस, क्योंकि ये एप्लीकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है तो एड्स तो दिखेंगे ही। जस्ट आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर रिकवर पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग रिकवर पर क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर disk digger has found 588 recover files यहाँ पे फाउंड कर चुका है। ओके, तो आप लोग जहाँ पर भी इन फोटोज़ को सेव करना चाहते हो जस्ट उस पर क्लिक करिएगा और यहाँ पे सेव टू फाइल लोकली या फिर परमानेंट डिलीट करना चाहते हो परमानेंट डिलीट, या फिर रिकवर करना चाहते हो तो रिकवर this file पर क्लिक करिएगा। और आप लोगों को जहाँ पर भी करना है गाइस, सपोज आप लोग यहाँ पर गूगल फाइल्स वगैरह पे कर सकते हो, और अगर आप लोग शेयर करना चाहते हो तो यहाँ से डायरेक्टली शेयर भी कर सकते हो। और कोई भी इशू आ रहा है तो आप लोग हमसे comment करके पूछ भी सकते हो। जस्ट आप लोगों को रिकवर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और रिकवर वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है कि कहाँ पर आप लोग सेव करना चाहते हो। आप लोग कहीं पर अपलोड करना चाहते हो या आपके स्मार्टफोन्स में सेव करना चाहते हो या फिर आप लोग ईमेल वगैरह पर इसे शेयर करना चाहते हो। तो हम लोग यहाँ पर सेव करेंगे। देखिए गाइस, सेव करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन आ गया है कि आप लोग कहाँ पर शेयर अपनी सारी फाइल्स को सेव करना चाहते हो जो भी आप लोग रिकवर लोगे। तो हम यहाँ पे डी सी I am पे क्लिक करते हैं, कैमरा वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और ओके पे क्लिक कर देंगे। और देखिए गाइस यहाँ पे यहाँ पे आप लोगों को नोटिफिकेशन भी मिल गया है कि ये फाइल सेव हो चुकी है। ओके, तो हम लोग चलते हैं अपने फाइल मैनेजर में गाइस, जहाँ से हम आप लोगों को जिस भी फोल्डर में हमने वो फोटोज़ को रिकवर किया था वो दिखा देते हैं। फाइल्स पे क्लिक करेंगे, डी सी I am वाले फोल्डर में हमने सेव करी थी, कैमरा वाले ऑप्शन पे, और यहाँ पर हम आप लोगों को सबसे लास्ट में दिखा देते हैं। ये देखिए वो फोटोज़ आप लोगों को देखने को मिल जाएगा जो कि तीन दिसंबर को हमने क्लिक करी थी गाइस। ओके, तीन दिसंबर मतलब पिछले साल। ये देखिए वो वही फोटोज़ है। ओके, तो आप लोगों को अच्छे से दिख गई होगी। तो इस टाइप से आप लोगों को भी कोई भी फोटोज़ को रिकवर करना होगा। दोस्तों इस एप्लीकेशन का यूज़ करते समय आप लोग इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि ये एप्लीकेशन केवल उन स्मार्टफोन्स में वर्क करेगी जिन स्मार्टफोन से फोटोज डिलीट हुए, ना कि दूसरे अनादर स्मार्टफोन्स में आप लोग अपने पुराने फोटोज को सर्च करने लग जाओ जो कि किसी और स्मार्टफोन्स में थे। ये केवल उन्हीं लोगों के लिए जिनके स्मार्टफोन से फोटो डिलीट हो गए थे और उसी स्मार्टफोन के फोटोज वो लोग रिकवर करना चाहते हैं। अब बात आती है सेकेंड वाली ट्रिक की। तो गाइज इसमें आप लोग गूगल फोटोज एप्लीकेशंस का भी यूज कर सकते हो और चाहो तो आप लोग अपने जीमेल आईडी से सारे फोटोज रिकवर भी कर सकते हो। लेकिन हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि किस तरह से आप लोग गूगल फोटोज एप्लीकेशंस की हेल्प से आपके फोटोज जो कि आप लोगों ने बैकअप ले रखा था उन्हें किस तरह से आप लोग अपने स्मार्टफोन्स में रिकवर करोगे। सो गाइस इसके लिए भी हमें चलना होगा अपने स्मार्टफोन्स की स्क्रीन पर। गाइस जस्ट आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों को आपके स्मार्टफोन्स में गूगल एप्लीकेशंस को ओपन करना है जो कि गूगल फोटोज नाम से देखने को मिलेगी। इस पर क्लिक करते ही आप लोगों के सामने आपकी सारी फोटोज दिख जाएगी। लेकिन अगर आप लोगों की मेल आईडी यहाँ पर वही मेल आईडी होगी तो, लेकिन हम यहाँ पे चेंज करते थे गाइस क्योंकि हमारे पास कोई और मेल आईडी है तो यहाँ पर हमारे पास दूसरी मेल आईडी है। देन अगर आप लोग यहाँ पे बैकअप वगैरह ऑन करके नहीं रखते हो तो आप लोग बैकअप वगैरह ऑन कर लीजिएगा। लेकिन जो बैकअप है गाइस उन फोटोज़ को आप लोग किस तरह से रिकवर करोगे बात कर लेते हो उसकी। तो गाइस आप लोग कुछ नहीं करना है, सिंपल सा यहाँ पर आप लोगों को आपकी उस मेल आईडी से लॉगिन कर लेना है जिस मेल आईडी पर आप लोगों ने बैकअप लिया है। उसके बाद आपके स्मार्टफोन्स में इंटरनेट डेटा ऑन होना चाहिए गाइस और ऑटोमेटिक यहाँ पे आप लोगों को सारी फोटोज़ और वीडियोस देखने को मिल जाएगी। और इन सारी फोटोज़ और वीडियोस को आप लोगों को क्या करना है, जस्ट क्लिक करके रखना है और यहाँ से आप लोग शेयर कर सकते हो और फिर एल्बम वगैरह पे क्लिक करके जहाँ पर भी आप लोग शो करना चाहो वहाँ पर शो कर सकते हो। थ्री डॉट्स पे क्लिक करके आप लोग चाहो तो इन फोटोज़ और वीडियोज़ को मूव कर सकते हो, आर्काइव कर सकते हो, बैकअप ले सकते हो वापस से, और यहाँ पे आप लोग डायरेक्टली शेयर भी कर सकते हो। ओके, तो आप लोग को इस तरह से यहाँ पर गाइस किसी भी फोटोज़ और वीडियोस को बैकअप लेना है और रिकवर करना है तो थ्री डॉट्स पे क्लिक करके आप लोग चाहो तो इन सारे के सारे फोटोज़ को कहीं पर भी गाइस शेयर कर सकते हो या फिर आप लोग चाहो तो अपने स्मार्टफोन में वापस से सेव कर सकते हो। सो आई होप कि गाइज आप लोगों को हमारे दोनों के दोनों ट्रिक काफ़ी पसंद आई होगी। अगर इनमें से कोई भी ट्रिक आप लोगों को पहले से पता थी गाइज या फिर आप लोगों को कोई भी डाउट है तो आप लोग हमसे डायरेक्टली कमेंट्स के थ्रू अपने सारे के सारे डाउट्स भी क्लियर कर सकते हो। तो मिलते हैं गाइज किसी और नए video में किसी और नए ट्रिक के साथ, हम आपके सामने फिर से अवेलेबल होंगे। जब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू फॉर वॉचिंग।